अलिराजपूर जिले के उदेगर विकास खण में पंचाज चुनाओं में हुई खुल्याम धहनलिया रिजक्ट मतों की परचा मिला कर हारे हुए प्रत्याशों को दिलाई जीत आदिवासी बाहूल या अलिराजपूर जीले में तिरेशतरी पंचाय चुनामत जमकर धानलया हुई सासन और भाजपाई जन्परती निद्यों के इसारे पर गड़बड़ी करने के आरोप लगे हैं हारे हुए परत्याशी को रिजक्ट मतों की परचा मिलाकर जीतवाने के आरोप लग रहे हैं और यह आरोप इसलिए है क्योंकि एक आडियो रिकार्डिंग इस्तम्मई वाइरल हो रही है जिसमें मतगड़ना में लगे एक करमचारी के रहा है कि वोट कम थे 12 वोट आये थे मैंने रिजक्ट मतों की परचा मिलाकर गुनिस किया हैं जबकि परत्याशी को 70 मत मिले हैं गड़ना में उन्हें मिले मतों की परची तक नहीं दी जा रही है आरोप है कि जो मतगड़ना में परत्याशी की ओर से सामिल थे उनके साथ भी मारपीट की गई और उन्हें मतदान केंदर से बहार निकाल दिया था मामला आली राजपूर जिले के विकासकन उदेगड की ग्राम पंचार अरंडी फलिया का है यहां रातमालिया मतदान केंदर पर सरपंच परत्याशी रेता निनामा को पंचायत में कुल 346 मत मिले हैं जबकि दूसरी ओर रिना डावर को 310 मत मिले थे आरोपे की मतदान में लगे कर्मचारियों ने 310 वाले परत्याशी को रिजेक्ट मतों की परिचय मिला कर विजय बता दिया जबकि मतदान केंदरों में रिजेक्ट मतों की संक्या मात्रों दो बताए गई है बाकि सब reject मतों को रीना डावर के मतों में मिला जया गया है आदिवाशी बावुल इस इलाके में मात्रों दो वोट ही reject हुए हैं जो सवाल खड़े कर रहा है क्योंकि प्रदेश भर में अच्छे से अच्छे सिक्षित चेत्रों में भी रिजक्त मत की संक्या भारी मतों में मिली है ऐसे में आदियाशी बहुले चेत्रों में दो ही मतों का रिजक्त होना बात हजम नहीं हो रही है ग्राम पंचाथ की पूना मदगंड़ना की रिकाउंटिंग के साथी दोशों पर कारवाई करन रहाने की मांग प्रतियासी रेत का मिनावा द्वारा की जा रही है विरो रिपोर्ट अलिराजपूर कानोनी कारवाई आप करवाना चाहते हो इन लोगों के ओपर कड़ी स्कड़ी कारवाई होने चाहिए पर जो विक्तिना एकना बताया कि बारा बोट से पाथ बोट गोर्थ दिलवाओं करके बोला में किसने बोला है जिसनु देवराल कि अच्छा वह को न है यह उद्यागार का है अच्छाप एक बोटिंग्स का यह हग्दार कोई करमचारी क्या क्या कोई इस्तादारी है और किसी वेक्ति ने और कोई बात करी क्या कोण टीचर कनेश कोर्शिंग कनेश चान अच्छा और